अस्सलाम वालेकुम and welcome back to my channel. आज जो रेसिपी मैं आपके लिए लेकर आई हूँ वो है Kashmiri chai. ये जानने के लिए कि मैं ये कैसे बनाऊँगी, स्टे ट्यून। Kashmiri chai के लिए जो चीज़ हमें सबसे पहले चाहिए वो है चाय की पत्ती। ये सब्ज़ चाय की पत्ती है और ये मुझे चाहिए तकरीबन 2.5 से 3 टेबल स्पून्स। ये नॉर्मल पानी है रूम टेम्परेचर पे, तकरीबन 1.5 ग्लास। ये बेकिंग पाउडर है तकरीबन 2 टीस्पून्स और ये 5 से 6-7 मैंने इलायचियाँ ली हैं। ये बादाम है और ये पिस्ते हैं, ये गार्निशिंग के लिए हम यूज़ करेंगे। ये क्रीम है, हम तकरीबन हाफ पैकेट क्रीम लेंगे और ये कंडेंस्ड मिल्क है। एक्चुअली ये मेरे पास छोटे डब्बे हैं, 72 ग्राम्स के हैं, तो मैं ये 2 यूज़ कर लूँगी। देखूँगी जितनी, क्योंकि ये काफ़ी स्वीट होते हैं तो शायद 1.5 में यूज़ करूँ। चीनी हम नहीं यूज़ करेंगे इसमें। ये दालचीनी है, इसका एक टुकड़ा हमें चाहिए होगा। अब व्यूअर्स, एक स्टील की पतीली मैंने ली है जिसमें हम चाय बनाते हैं। मैंने उसे गर्म होने रखा है। साथ ही मैं इसमें चाय की पत्ती, दालचीनी और इलायची डाल दूँगी। और अब जब इसको उबाला आ जाएगा तब हम इसकी आंच बिल्कुल नॉर्मल कर देंगे ताकि ये हल्की आंच पे पकता रहे। अब व्यूअर्स, आप देख सकते हैं इस पे उबाला आ गया, तो मैं इसकी आंच जो है बिल्कुल कम कर दूँगी। अब ये हल्की आंच पे आराम आराम से दम पे पकता रहेगा और मैं इस पे इसका ढक्कन रख दूँगी थोड़ी देर के लिए। व्यूअर्स, मैंने इसे बिल्कुल हल्की आंच पे दम पे रख दिया है चाय को। अब व्यूअर्स, मैंने इसे तकरीबन कोई 5-6 मिनट इसको अच्छी तरह उबाला है। अब मैं इसके अंदर ये आप देख सकते हैं, ये बेकिंग पाउडर है, मैं ये डाल दूँगी और इसे डालते ही इसका एक कलर निकलेगा। अब मैं इसको फेंटती जाऊंगी कोई 10 मिनट तक। ये व्यूअर्स देख सकते हैं इसका कलर थोड़ा डार्क होना शुरू हुआ है अभी।
अब इस पॉइंट पे मैं इसमें बर्फ़ डाल दूँगी, तकरीबन 1.5 कप बर्फ़। अब व्यूअर्स जब इसे देख रहे हैं आप, इसे उबाला आ रहा है, तो मैं इसमें ये बर्फ़ जो है तकरीबन 1.5 कप बर्फ़ है, ये सारी ऐड कर दूँगी और मैं इसे फेंटती रहूँगी। अब आप देखेंगे इसका कलर चेंज होना शुरू हो जाएगा। अब हम इसे इसी तरह फेंटते रहेंगे, इसी तरह चलाते रहेंगे जब तक इसका कलर नहीं आ जाता। इसे काफ़ी ऊंचाई से हम यूँ फेंटते रहेंगे और उस वक्त तक फेंटते रहेंगे जब तक इसका वो रिक्वायर कलर ना आ जाए जो हमें चाहिए। Kashmiri chai में काफ़ी पेशेंस चाहिए होते हैं क्योंकि ये कलर जो है वो काफ़ी मेहनत के बाद आता है। सो don't get disheartened अगर आपको जल्दी कलर नहीं मिल रहा, because आपको पेशेंटली आराम से इसमें इसको फेंटते रहना है, उसके बाद इसका कलर आ जाएगा। व्यूअर्स आप देख सकते हैं अब इस पर डार्क रेड कलर आ गया है। अब मैं इसे एक साइड पे रख के दूध को उबालूंगी, उसमें कंडेंस्ड मिल्क डाल के। अब व्यूअर्स मैंने तकरीबन आधा किलो दूध लेके, ये टेट्रा पैक वाला दूध है, इसे मैंने इस पैन में डाला है और इसमें साथ ही मैंने जो दो पैकेट्स थे 72 72 ग्राम्स के कंडेंस्ड मिल्क के, वो इसमें डाल दिए। और साथ ही अब मैं इसमें इसकी क्रीम डाल दूँगी। क्रीम भी मैंने डाल दी और अब मैं इसको पकाऊंगी जब तक ये कंडेंस्ड मिल्क इसमें अच्छी तरह मिक्स नहीं हो जाता और अलॉन्ग विद the cream. अब आप व्यूअर्स देख सकते हैं कि ये बॉयल होना शुरू हो गया, दूध यानी गर्म हो गया है। अब जब इस पर उबाला आएगा तो जो चाय का मिक्सचर मैंने पहले बनाया था, उसे मैंने छान के निकाल दिया है, वो मैं आपको दिखाऊंगी। वो इसमें मैं आहिस्ता आहिस्ता करके डालूंगी, जब तक मुझे जो रिक्वायर कलर नहीं चाहिए उस वक्त तक मैं उसमें वो डालती रहूँगी। और जो चाय बच जाएगी we can keep it in fridge, एक हफ्ते तक हम उस चाय को रख सकते हैं और उसमें गर्म दूध करके डाल सकते हैं। तो ये चाय आप वैसे भी एडवांस में बना के और इस तरह से आप फ्रिज में रख सकते हैं, स्टोर कर सकते हैं, एक हफ्ते तक ये आराम से चल जाएगी। अब व्यूअर्स, ये आहिस्ता आहिस्ता उबल रहा है। अब मैं इसमें आप ये देख सकते हैं, ये मैंने डार्क कलर का, रेड कलर का है जो चाय मैंने छान के रखी थी। अब मैं वो इसमें बिल्कुल आहिस्ता आहिस्ता करके डालूंगी और उस वक्त तक डालूंगी उतना जितना कि वो रिक्वायर कलर मुझे चाहिए, वो कलर नहीं आ जाता। सॉरी, अब मैं इसे ज़रा एक दफ़ा मिक्स करके देखूंगी। सो व्यूअर्स, अभी हमारी चाय बिल्कुल रेडी है और इसका कलर पेल पिंक कलर का है। यूजुअली आपने जो कलर देखा होता है वो मोस्टली लोग फूड कलर डालते हैं, which is like पता नहीं कैसी क्वालिटी का होता है। So don't use that food colour in it. आपको जो कलर नज़र आ रहा है it's the perfect colour for Kashmiri, real Kashmiri tea. अब इसके अंदर इसको मैं सर्व करूँगी और इसके ऊपर मैं पिस्ते और बादाम डाल के I am going to serve it. So viewers, ये थी हमारी आज की रेसिपी Kashmiri chai. उम्मीद है आपको पसंद आई होगी रेसिपी, और अगर वीडियो पसंद आती है तो like my video and subscribe to my channel and see you इंशाअल्लाह ताला इन my next video.